ध्यान दीजिए बोर्ड पे। आज का जो क्वेश्चन हम करेंगे, जो आज का पॉइंट होगा, क्वेश्चन करने का थोड़ा सा डिफरेंट है, रहेगा। आप सभी के बुक का क्वेश्चन नंबर है 14। जिनके पास बुक नहीं है, टेलीग्राम में मैंने लिख के डाल दिया है O M G P D F के नाम से, क्वेश्चन में जो नाम मेंशन है उसका, तो टेलीग्राम से आप डाउनलोड करिए और वहाँ से क्वेश्चन देख सकते हैं। लास्ट क्लास में हमने क्या करा था, पूरा एक बैलेंस शीट भी बनाया, पी एंड एल भी बनाया। आपको क्या करना है, बैलेंस शीट और P and L blank format बना लीजिए। मैं सिर्फ सिर्फ क्या बनाऊँगा, नोट्स टू अकाउंट्स, और नोट्स टू अकाउंट्स के साथ साथ और क्या बनाऊँगा मैं, उसके एडजस्टमेंट। सारे नोट्स टू अकाउंट्स को टोटल करूँगा। नंबरिंग आप बताते जाओगे बैलेंस शीट में क्या नंबरिंग है, उसके बाद टोटल उठा उठा के आपको पुट करना है। ऐसा क्यों, स्पेस भी कम है और मैं ज्यादा से ज्यादा नोट्स टू अकाउंट्स पर फोकस करूँ तो वो बेटर है। नोट्स टू अकाउंट्स में से जो बैलेंस निकलता है वो तो आप इजीली लिख सकते हो बैलेंस शीट में ले जाके और पी एंड एल के जगह पे प्लेस कर सकते हो, वो तो चैलेंज नहीं है। मेन चैलेंज क्या रहता है हमारा, नोट्स टू अकाउंट्स। तो क्वेश्चन में ऑलरेडी देखो क्या कहता है, कहता है फॉलोइंग ट्रायल बैलेंस आपको एक्सट्रैक्टेड ओएमजी लिमिटेड का गिवन है, you are required to profit and loss statement account बनाना है और बैलेंस शीट बनाना है। ठीक है, सबसे पहले क्या दे रखा है, land and building, furniture, original cost और एडजस्टमेंट। एक बार हम देखें कि एडजस्टमेंट में क्या क्या कहता है। एडजस्टमेंट में डेप्रीशिएशन कहता है डब्ल्यूडीवी मेथड पे लगाएँगे, और बिल्डिंग पे कहता है एसएलएम पे लगाएँगे, और कहता है फर्नीचर पे डब्ल्यूडीवी डेप्रीशिएशन। डेटर कहता है कि भाई छह महीने से कम वाले हैं, कुछ छह महीने से ज्यादा वाले हैं, ठीक है। ऑथराइज कैपिटल कहता है जिसमें से चार लाख शेयर इशूड कर दिए, fifty rupees called up paid up, ठीक है, आगे देखेंगे। कुछ आपका ऑडिट फीस गिवन है और गिवन है प्रो, आपका provision for income tax, okay. Provide audit fees का मतलब है अभी तक हमने ऑडिट फीस दिया ही नहीं है, और अगर अभी तक हमने ऑडिट फीस नहीं दिया तो आउटस्टैंडिंग है ये, तो अदर एक्सपेंस का भी पार्ट होगा और लाइबिलिटी में भी जाएगा। हम धीरे धीरे करेंगे हर बात पे पॉइंट पे discuss. Insurance prepaid, okay. Debtor recommended, आपका डेटर रिकमेंडेशन ट्रांसफर करना है जनरल रिजर्व में, रिडेम्पशन रिजर्व में, और भी बहुत सारी चीजें इसने बता दिया है, ठीक है, कर देंगे। कहता है equity dividend 8% on paid up capital, 8% हम पेड अप कैपिटल पे देंगे। It has been decided write off the preliminary expense, half 50% write off कर देंगे। आपका कहता है previous year figure needed not to be given, हमें पिछले साल का फिगर नहीं देना, तो वैसे भी हम किसी क्वेश्चन में पिछले साल का डिजिट नहीं देते हैं। ट्रायल बैलेंस में से एक एक चीज पढ़ते जाएँगे, जिसके लिए जो नोट लगेगा वो बनाते जाएँगे, है ना।
तो सर ट्रायल बैलेंस से अगर मैं बात करूँ नोट बनाने का और पढ़ने का, तो मैं फटाफट से जैसे लास्ट क्लास में मैंने किया था उसी तरीके से मैं, पर अब यहाँ पे मेरे लिए एक काम आसान हो जाएगा। सर क्या काम आसान होगा? मैं थोड़ा डिटेल में और बड़ा बड़ा लिख पाऊँगा आपके लिए। तो आप सभी बच्चे जिन्होंने पी एंड एल नहीं बनाया या स्टेट आपका बैलेंस शीट का फॉर्मेट ब्लैंक बना लेना है, और जिन्होंने नहीं बनाया डायरेक्ट तो मैं ये करा रहा हूं, तो थोड़ी देर ये पूरा सीख लें, बाद में बना के इसको आपको ट्रांसफर करके मैच करना है। बाकी मैं बता दूंगा बैलेंस शीट में क्या-क्या आइटम जाएगा। तो यहां पे नोट, क्या हम नोट नंबर अभी लिख दें? तो जवाब है नहीं। अब जैसे जैसे पॉइंट आता जाएगा वैसे वैसे लिखते जाएंगे। सबसे पहले मेरा लैंड एंड बिल्डिंग पे पड़ा, तो लैंड एंड बिल्डिंग के लिए कौन सा होता है बताओ? PPE, property plant equipment. P आपने पूरा लिखना है पीपीई। और पीपीई में सबसे पहले क्या है हमारा? Land and building. Sir यहां पे कॉस्ट डब्ल्यूडीबी कुछ उलझाया हुआ है, इसको भी मैं क्लियर करूंगा, ध्यान से देखिएगा बस। सर पीपीई में कहता है ओरिजिनल कॉस्ट कितने का है? कितने का? तीस हजार। अगला, ऐसा जब कभी भी कॉस्टिंग वाला पॉइंट हो ना कि कॉस्ट है, ओरिजिनल कॉस्ट, डब्ल्यूडीबी कुछ ऐसा बोले, तो हर एक के लिए ना दो लाइन का गैप छोड़ना, दो या तीन लाइन का। जैसे एक लैंड एंड बिल्डिंग लिखा तीन, अब मैं यहां से लिखूंगा क्योंकि इसमें प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन का भी ट्रीटमेंट आएगा अभी, समझ रहे हो बात। अगला पॉइंट है फर्नीचर, तो मैं थोड़ा गैप लिख के लिख रहा हूं फर्नीचर। बताइए कितने का फर्नीचर? पंद्रह सौ रुपए। बस मार्कर चेंज करते हैं। फर्नीचर के बाद बता दीजिए क्या है। फर्नीचर के बाद क्या है? थोड़ा gap, plant and machinery, amount बीस हजार रुपए। ठीक है, अगला क्या है? Stock. Stock change in inventory होता है, क्लोजिंग है ना, तो क्लोजिंग स्टॉक होता तो एक तो डायरेक्ट हम बैलेंस शीट में लिख सकते हैं क्लोजिंग के जगह पे, एक चेंज इन इन्वेंट्री में। तो बैलेंस शीट में तो लिख लो डायरेक्ट जिसने बना रखा है, जिसने नहीं बनाया उस पर स्टार लगा लो, डायरेक्ट लिखना है। तो क्लोजिंग स्टॉक यानी इन्वेंट्री के आगे लिख लो, और एक मैं नोट बना लूंगा किसका, चेंज इन इन्वेंट्री का नोट बनाएंगे हम, चेंज इन इन्वेंट्री। भाई इसके अंदर जो बच्चों को मैं बोला जा रहा हूं साथ के साथ लिख लो, तो कुछ बच्चे ऐसे कंफ्यूज हो जाएंगे और ऐसे सोचने लगेंगे, इधर उधर देखने लगेंगे। आपको सिंपल बोला है कि स्टॉक लिखो, पेज पलटो और लिख लो और चुपचाप देखो कहां जाएगा नहीं जाएगा, क्या है नहीं है, अमाउंट मैं बोर्ड पे लिख रहा हूं। नहीं तो कुछ बच्चों को एक काम दे दिया जाए तो वो थोड़ा पजल नहीं होना आपने, ठीक है ना, सिंपल। और क्लोजिंग स्टॉक सबसे पहले बात ध्यान देना, अभी क्लोजिंग स्टॉक जहाँ आपने लिखा है ना वहाँ स्टार बनाइए एक बार पहले तो। क्या बनाना है आपने? स्टार। क्लोजिंग स्टॉक है कितने का साहब? क्लोजिंग स्टॉक है यहाँ पे बारह हजार आठ सौ रुपए। तो मैं चेंज इन इन्वेंट्री में सबसे पहले क्या लिखूँगा? ओपनिंग स्टॉक और माइनस क्लोजिंग स्टॉक। कुछ बच्चे जिनको पता है, थोड़ी देर बाद उनको जो पता है वही चीज मैं कराने वाला हूँ। बताइए कितने का है? बारह हजार आठ सौ। मैं क्लोजिंग स्टॉक के लिए थोड़ा डिस्कस कर लेता हूँ, या फिर जब ओपनिंग आएगा तब कर लेंगे, ओपनिंग आएगा तब देख लेंगे, ठीक है, एडजस्टमेंट के बाद। आगे चलें धीरे धीरे। तो क्या है सर, सैलरी किसका पार्ट है? Employ benefit. Okay, employ benefit के लिए तो अलग नोट होना चाहिए हमारे पास। नोट लिखा और एम्प्लॉय को डबल ई से डिनोट कर रहा हूँ, बेनिफिट। एम्प्लॉय बेनिफिट क्या था हमारा? सैलरी अमाउंट 800, अमाउंट है 800। इस पे कोई एडजस्टमेंट था क्या? कुछ प्रीपेड देखा था, वो इंश्योरेंस है, तो सैलरी पे नहीं है। 800 रुपए डायरेक्टली बाहर लिखा। चलिए अगला पॉइंट, प्रिंटिंग एंड, तो भैया ये खर्चा तो अदर एक्सपेंस, और अदर एक्सपेंस थोड़ा सा हमारा बड़ा बनता है, अदर एक्सपेंस यानी आपको ये चीज अगर याद हो गया ना, ये यहाँ जाएगा तो चैप्टर में बचा ही क्या, ये फ्री का नंबर हो गया। लेकिन जिसको याद नहीं है ना वो कर ही नहीं पाएगा इसमें, ठीक है ना। तो क्या है यहाँ पे आपका स्टेशनरी, कितने रुपए का? ओनली 120। अगला क्या है? डेटर। अब डेटर कौन सा होता है? ट्रेड। समझ में आ रहा है? कितना आसान चैप्टर है ये। नहीं आप बता रहे हो, सारा जवाब दे रहे हो तो आपको भी आसान ही है। नोट, नोट किसका? ट्रेड रिसीवेबल, टी आर लिख रहा हूँ। बताइए डेटर कितने का? अब कई बार ना थोड़ा सा ऐसा होता है कि छह महीने से ज्यादा वाले डेटर को अलग लिख देते हैं और छह महीने से कम वाले डेटर को अलग लिख देते हैं। आएगा यहीं पे, मैं बताऊँगा आपको। अभी कितना डेटर बताया आपने? सात लाख।
अरे भाई ऊपर देखो तीन जीरो है। जब भी मैं कहूं इतने कम कम अमाउंट कैसे आ रहा है, आपका ऊपर तीन जीरो है, इसका मतलब जो 120 बताया ना आपने, ये एक लाख बीस हजार है। हर किसी के आगे तीन तीन जीरो लगना है। तो अब रहने दो, रहने दो, कोई बात नहीं, हम भी तीन जीरो लगा देते हैं।
ऊपर लिख दो भैया तीन जीरो बस हो गया।
हो गया?
क्या क्या ही करनी है। है क्या सबको पता है।
तो सबके आगे मान लेते हैं तीन जीरो है, उसी के हिसाब से चलेंगे। सात हजार है ना ये, तो ये सत्तर लाख है। सात हजार का मतलब तीन जीरो और ऐड करेंगे तो एक्चुअल फिगर कितने का है, सत्तर लाख का, समझे?
एग्जाम में ऐसे करेंगे तो
बिल्कुल कर सकते हैं, अलाउड है, लेकिन मिस्टेक्स नहीं होना चाहिए, ठीक है ना, वो आपको थोड़ा ध्यान से रखना, देखना पड़ेगा। इसके बाद क्या
बाकी में भी तो होगी अमाउंट चेंज। बाकियों में भी तो होगी अमाउंट चेंज फिर।
अमाउंट नहीं, मैंने ऊपर जीरो लगा दिया ना तीन, तो अंडरस्टैंडेबल है जी, इसके आगे तीन जीरो लगा हुआ है, ठीक है। आगे है इन्वेस्टमेंट, और इन्वेस्टमेंट 600 है, तो जी इन्वेस्टमेंट का एट कॉस्ट दे रखा है। तो सिंपल सी बात है, जब इन्वेस्टमेंट के आगे कुछ ना बोला जाए तो हमेशा नॉन करंट इन्वेस्टमेंट होता है। अगर इन्वेस्टमेंट के लिए कुछ बोला जाता है कि इतने टाइम का इतने टाइम का, तो डिसाइड होता है, अदरवाइज हमेशा क्या मानेंगे हम, तो इन्वेस्टमेंट ना एक ही होता है, दो तीन नहीं होता, इसलिए इसका नोट बनाने की कोई आवश्यकता नहीं है। डायरेक्ट नॉन करंट इन्वेस्टमेंट लिखा है ना बैलेंस शीट में, लिख दो वहां पे जाके, और कितने रुपए लिख दो, सात हजार कितने, छह सौ रुपए। और बैलेंस शीट के ऊपर टॉप में भी तीन जीरो लगाने हैं, ठीक है ना। आगे देखते हैं कैश इन हैंड, तो कैश इन हैंड का नोट बना लेते हैं। सर कैश इन हैंड का नोट क्या बनेगा? सर कैश इन हैंड का नोट बन जाएगा हमारा कैश एंड कैश इक्विवेलेंट। तो कैश इन हैंड का अमाउंट है बस। और आगे फर्दर बढ़ते हैं तो देता है हमें advance income tax. Sir advance income tax क्या होता है? नॉर्मल लोन एंड एडवांस पता है आपको, तो short term loan and advance में चला जाता है advance income tax. Short term loan and advance current assets का पार्ट है, तो आपने शायद ना बनाया हो, अगर बना रखा है उसके अंदर पॉइंट लिखा है बैलेंस शीट में तो ठीक, नहीं तो एक पॉइंट बन जाएगा हमारा short term loan and advance. Short term loan and advance के लिए आपका एक नोट बनाने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन इसके ऊपर अभी स्टार मार्क लगा लीजिए। क्यों लगाएं सर स्टार मार्क? क्योंकि इसके ऊपर टैक्स है, दो दो तीन तीन टैक्स होगा तो उसका एडजस्टमेंट करके एंट्री डालूंगा मैं, ठीक है। आगे चलते हैं प्रिलिमिनरी एक्सपेंस। तो सर प्रिलिमिनरी एक्सपेंस कितने का, इस पे एडजस्टमेंट भी है, तो प्रिलिमिनरी एक्सपेंस का कौन सा नोट बनता है, कहां जाता है?
Other current asset preliminary expense, हाँ other non current assets, non current assets preliminary expense कितने रुपए का?
ये भैया चार सौ।
कितने का? चार सौ रुपए का, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं तो कहता है कि कैश शेड्यूल बैंक।
एट शेड्यूल बैंक
सर अब ये शेड्यूल बैंक क्या होता है? जो बैंक आरबीआई के अंदर रजिस्टर्ड होते हैं उसको शेड्यूल बैंक बोलते हैं। तो सर कोई ऐसा बैंक भी है जो कि आरबीआई के अंदर नहीं रजिस्टर्ड है? बिल्कुल, सहारा था, आरबीआई का अप्रूवल नहीं मिला था, सहारा बैंक भी था ना।
क्या? पता है यार
तो ऐसे बैंक जिसको आरबीआई से अप्रूवल नहीं मिला है या आरबीआई के अंडर रजिस्टर्ड नहीं है उसको कौन सा बैंक बोलेंगे? Schedule bank.
Sir
Sir schedule bank कराने का फायदा इसके अंदर अगर वो बैंक डूबता है तो उसमें आरबीआई अपने पास से कुछ पैसे दे देता है जो आपके पैसे डूब गए सेविंग में, समझ रहे बात?
पैसे बैंक जाए
अब जितने भी बैंक है सारे शेड्यूल बैंक ही है, जितने भी बैंक है सारे शेड्यूल, कुछ एक प्राइवेट बैंक जिसके आपने नाम नहीं सुने वो,
आरबीआई पता नहीं कैसे क्या
वो शेड्यूल बैंक नहीं होंगे, ठीक है ना। यानी जिसके ऊपर आरबीआई गवर्न करता है, आरबीआई अपने रूल एंड रेगुलेशन लगा सकता है, उसको शेड्यूल बैंक बोलते हैं। तो इतना ज्यादा आपको इसमें दिमाग नहीं लगाना। बाकी शेड्यूल बैंक क्या होता है नहीं होता है, अगर कभी आप बैंकिंग वाला चैप्टर पढ़ोगे तो वहां पे आता है अच्छे से, जो कि आपके सिलेबस से फिलहाल तो हटा दिया, पहले हुआ करता था बैंकिंग एंड इंश्योरेंस, बैंकिंग का चैप्टर अब हटा दिया है। तो सर शेड्यूल बैंक का मतलब सिंपल बैंक है, कितने रुपए का बैंक है? कितने रुपए का बैंक? चौबीस सौ।
इंटरेस्ट
इसके बाद देता है इंटरेस्ट।
दो सौ।
सर इंटरेस्ट पे हमेशा एडजस्टमेंट रहता है, तो इंटरेस्ट के लिए मैं नोट बना लेता हूं। और इंटरेस्ट किसका पार्ट होता है हमारा, बताओ? फाइनेंस कॉस्ट। इंटरेस्ट किसका पार्ट होता है? फाइनेंस कॉस्ट। चलिए नोट, नोट किसका है? फाइनेंस कॉस्ट।
मैं यही तो पूछ रहा हूँ। मैं जब भी कह रहा हूँ
दो सौ मीनिंग क्या हो गया?
इंटरेस्ट बताइए कितने का है?
दो सौ।
नाइन हंड्रेड है ना?
दो सौ।
अच्छा टू हंड्रेड, ठीक है इंटरेस्ट। और आगे बढ़ते गए, इंटरेस्ट के बाद डायरेक्टर फी अदर एक्सपेंस का पार्ट है, rent and rates other, debenture interest, अच्छा दो दो इंटरेस्ट है।
अरे
चलिए डिबेंचर इंटरेस्ट अमाउंट
चार सौ।
चार सौ लिखा। इसके बाद क्या director fee other expense अमाउंट 200 और
दो सौ। रेंट रेट एंड
रेंट भी अदर एक्सपेंस कितने?
उसी में ही है। दो सौ अस्सी।
सर इंश्योरेंस तो आया नहीं। और पीछे क्वेश्चन में कहता है प्रीपेड इंश्योरेंस, तो हमेशा याद रखना है रेंट रेट्स, अगर इंश्योरेंस कहीं क्वेश्चन में ना मिले तो उसी के अंदर इंश्योरेंस इंक्लूडेड है मान के चलते हैं। तो यानी रेंट रेट एंड इंश्योरेंस यही रहेगा। अगर रेंट रेट एंड इंश्योरेंस यही है तो सिंपल सी बात है, बहुत आसान सी बात है, जो प्रीपेड इंश्योरेंस वाला एडजस्टमेंट है वो इसी पर अप्लाई करूँगा मैं। समझ गए बात? चलिए अब क्रेडिट साइड आ जाते हैं, शेयर कैपिटल, तो नोट बनाते हैं शेयर कैपिटल का। सर शेयर कैपिटल का नोट ज्यादा लेंदी बनेगा नहीं, यही बना लेते हैं। नोट नंबर लिखना नहीं है, वैसे शेयर कैपिटल का आपको पता होगा कि हमेशा नोट नंबर वन आएगा, तो मैं लिख भी सकता हूं नहीं भी लिखो चाहे। शेयर कैपिटल बताइए सबसे पहले ऑथराइज कैपिटल, ऑथराइज अभी पता नहीं चल रहा, कोई बात नहीं है। अब लिख देते हैं subscribe, issue and subscribe,
दस लाख सौ रुपये।
issue and subscribe. Sir कितना दे रखा है क्वेश्चन में? क्वेश्चन में दे रखा है share capital balance, trial balance के अंदर देख रहे हैं, एडजस्टमेंट पे तो गए नहीं ना।
बीस हजार।
बीस हजार कितने दे रखे हैं? तो जी हमने अभी तो फिलहाल के लिए यहाँ लिख दिया बीस हजार रुपए, और आगे देखेंगे एडजस्टमेंट में एक साथ ही लूँगा। समझ रहे हो बात को? अब ये ऑथराइज है क्या नहीं है वो एडजस्टमेंट को देख के पता चलेगा। आगे हमारा जनरल रिजर्व, जनरल रिजर्व किसका पार्ट है? रिजर्व एंड नोट, सबसे इंपॉर्टेंट जिसे बंद ही नहीं करते हम तो। इस नोट को तो कभी हम रिजर्व को सबसे लास्ट में बंद करते हैं ना। क्यों सबसे लास्ट में बंद करते हैं? लास्ट क्लास में मैंने बताया था।
फिर आप ही
और कोई बच्चा क्लासेस जैसे होगा ना कि पहली क्लास देखा, तीसरी क्लास देखा, तो उसको कुछ समझ में नहीं आएगा, कोई फायदा नहीं है। तो रिजर्व एंड सरप्लस, यहाँ पे सबसे पहले जनरल रिजर्व, हालाँकि सबसे पहले मैं लिख देता हूँ यहाँ जनरल रिजर्व, अमाउंट कितने का है, इसे ओल्ड नाम दे देते हैं तीन हजार, ठीक है।
तीन हजार।
और ये सबसे लास्ट में नोट को बंद करते हैं क्योंकि इसी से कैलकुलेशन उठ के जाएगा नोट नंबर टू में।
फोर परसेंट डिबेंचर।
चार percent debenture non current liability के अंदर लॉन्ग टर्म बोरोइंग और बैंक लोन वगैरह मैं देख पा रहा हूँ क्वेश्चन में नहीं है। बैंक ओवरड्राफ्ट तो करंट लाइबिलिटी का पार्ट होता है, तो कहीं पे है नहीं तो डायरेक्ट आप बैलेंस शीट में उठा के लिख दीजिए, जैसे मैंने लास्ट क्लास में भी लिखा था, लिख दिया डायरेक्ट। अगला पॉइंट बैंक ओवरड्राफ्ट। अब bank overdraft sir short term borrowing का पार्ट होता है, अब बैंक ओवरड्राफ्ट अगर हमारा शॉर्ट टर्म बोरोइंग का पार्ट है तो वहाँ पे दो ही बातें मैंने लिखवाया था, एक बैंक ओवरड्राफ्ट और एक कैश क्रेडिट, आपको याद होगा तो। तो बैंक ओवरड्राफ्ट अकेला है, आपने शॉर्ट टर्म बोरोइंग अगर नोट बनाया है तो उसके आगे शॉर्ट टर्म बोरोइंग के जगह पे डायरेक्ट अमाउंट लिखिए आप, मैं इसके लिए नोट बनाने की कोई आवश्यकता नहीं है।
आ ही गया डेढ़ सौ
कितने का? डेढ़ सौ रुपए का। समझ में आ रहा है? किसी को डाउट है तो फटाफट बता दें, मैं पूरे तरीके से वैसे समझा तो रहा हूँ कि कहाँ क्या बनाना है। समझ में आ रहा है? अगर आपने पहले नोट्स बना लिया है, पहले बैलेंस शीट प्रिपेयर कर चुके हो, तो थोड़े बहुत एडजस्टमेंट कर लो, स्मॉल स्मॉल लिख के उसको एडजस्टमेंट कर लो, अंडरस्टैंडिंग मेन है, ठीक है।
नहीं क्रेडिट बना रहा
सन्ड्री क्रेडिटर और सन्ड्री क्रेडिटर के साथ साथ अगर हमें बिल्स पेबल मिल जाए तब तो नोट बनाएँगे, अगर नहीं मिलता तो ट्रेड पेबल होता है ना, ट्रेड पेबल के आगे उठा के लिख दीजिए।
नहीं है।
करंट लाइबिलिटी में बनाया आपने ट्रेड पेबल, सबसे पहले शॉर्ट टर्म बोरिंग, उसके बाद ट्रेड पेबल, ट्रेड पेबल में उठा के लिखिए आप। क्वेश्चन आपके सामने है, क्वेश्चन ध्यान सामने जरूर होना चाहिए तभी समझ में आएगा मैं क्या बोल रहा हूँ। जिनके पास क्वेश्चन नहीं है उसके लिए क्लास देखना बेकार है, कोई फायदा नहीं है।
सिक्योरिटी प्रीमियम
इसके बाद सिक्योरिटी प्रीमियम जी रिजर्व एंड सरप्लस का पार्ट होता है। तो सिक्योरिटी प्रीमियम के लिए रिजर्व एंड सरप्लस मैंने बना रखा है कितने, एक हजार। तो मैं थोड़ा गैप दे के लिखता हूँ, यहाँ पे मुझे काम पड़ेगा, और मैं सबसे लास्ट में लिखना चाहूँगा सिक्योरिटी प्रीमियम, क्योंकि मैं इसे अच्छे से थोड़ा समझाऊँगा आज। तो यहाँ लिखता हूँ सिक्योरिटी प्रीमियम, अमाउंट कितने का है,
एक हज़ार।
एक हजार। समझे?
D R R
आगे बढ़ते जाते हैं, आगे क्या है हमारा डिबेंचर रिडेम्पशन रिजर्व, और वो कितने का है, चार हजार।
D R R
डी आर आर कितने का, चार हजार। इसके बाद GP gross profit. Sir GP कैसे दे दिया इसमें, हर क्वेश्चन में तो सेल्स वगैरह होता था। तो जब जीपी देता है ना आपको, तो जहाँ पे लिखते हो ना रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, वहीं डायरेक्ट ये लिखना है। जब क्वेश्चन में जीपी दे दे तो जहाँ आप लिखते हो, आप देखोगे भी तो मिल जाएगा, जहाँ नेट रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, वहाँ पे ना नेट लगा देना बस। जहाँ रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन पीएनएल का फॉर्मेट बनाया है ना, अगर आपने पीएनएल का फॉर्मेट बनाया है तो वहीं पे लिखना है ग्रॉस प्रॉफिट। समझ में आ रहा है? कोई दिक्कत, कोई समस्या, परेशानी नहीं?
कोनो दिक्कत नहीं है।
चलिए आगे चलते हैं। जीपी लिख लिया वहाँ पे, इसके लिए कोई नोट नहीं बनाना। क्यों नहीं बनाना, हर किसी को क्लियर है जी? लाइव क्लास में जो बच्चे हैं वो जवाब दे दें, अगर क्यों नहीं बनाना। जीपी को मैंने कहा बताया, क्लियर है, नहीं क्लियर है तो मैं दोबारा बताऊँ, आगे चलूँगा मैं। बताइए जो बच्चे लाइव क्लास में हैं।
बताइए फटाफट। यस, क्योंकि देखो जिसने पिछली क्लास लिया है और ईमानदारी से नोट किया है ना, तो मैं हंड्रेड परसेंट श्योरिटी बताता हूं उनको प्रॉब्लम नहीं आएगी। लेकिन जिन्होंने फोटो खींचा है या कर लेंगे नोट, उनको दिक्कत ही दिक्कत है, तो उसका तो कोई समाधान नहीं है। आगे देखते हैं, आगे आते हैं धीरे धीरे, तो आ गया प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट 850। तो ये पुराने वाला प्रॉफिट है, तो पुराने वाला प्रॉफिट तो पता ही हम लिखते ही थे यहाँ पे ओल्ड प्रॉफिट, याद है ना, ओल्ड सरप्लस कितने रुपए, 850। सारा हमने ट्रायल बैलेंस खत्म कर लिया। एडजस्टमेंट पढ़ते जाएंगे करते जाएंगे। कहता है depreciation provided for the year land and building 5% और एसएलएम के हिसाब से और फर्नीचर एंड प्लांट के ऊपर डब्ल्यूडीवी के हिसाब से। सबसे पहले हमें यह चेक करना है क्या कहीं क्वेश्चन में प्रोविजन फॉर डेप्रीशिएशन था, नहीं था, तो सिंपल एसएलएम हो या डब्ल्यूडीवी हमें पता ही नहीं चलेगा, क्योंकि अगर पुराना डेप्रीशिएशन होगा तभी हम एसएलएम और डब्ल्यूडीवी को जजमेंट ले सकते हैं, नहीं तो पहले साल में हर किसी का एसएलएम और डब्ल्यूडीवी समान ही होता है। आपको एसएलएम और डब्ल्यूडीवी में डिफरेंस कब नजर आने लगता है? अगले साल से, क्योंकि माइनस बैलेंस पे लगता है। तो यहां पे पुराना बैलेंस नहीं दे रखा तो झंझट ही खत्म, तो यहां पे उसी पे लगाएंगे। सर डेप्रीशिएशन किस पे लगाना, और एक नोट भी बनना चाहिए, किसका नोट बनेगा डेप्रीशिएशन का, तो लीजिए यहां पे एक नोट बनाते हैं, नोट बनाएंगे, नोट है हमारा डेप्रीशिएशन, किस किस के पे डेप्रीशिएशन लगेगा? सबसे पहले प्लांट एंड मशीनरी पे कितने परसेंट,
Five five percent.
तो ये रहा डेप्रीशिएशन 5%, तो अगर 5% इसी का निकालना है तो 5% होगा हमारा 1500 रुपए।
Plant और मशीनरी पे दस परसेंट।
नहीं, पहले तो मैं लैंड एंड बिल्डिंग पे हूं, आपने किस पे बताया? पहले है किसके ऊपर, पहले है हमारा लैंड एंड बिल्डिंग पे 5%, सही तो चल रहे हैं। अब इसके बाद इस पे बता दो, इस पे डेप्रीशिएशन कितना है फर्नीचर पे? 10% यानी 150। इसके बाद किस पे डेप्रीशिएशन क्या है? 10%, 2000। अब सर डेप्रीशिएशन बनाया तो प्लांट एंड मशीनरी पे 1500,
तो लैंड एंड बिल्डिंग
लैंड, अच्छा land and building, land and building पे, फर्नीचर पे, सर फर्नीचर पे कितने हैं? 150, और डेप्रीशिएशन पे दो हज़ार। अब इसको हम माइनस करके एक साथ लिखेंगे बाद में, ठीक है ना? समझ में आया आपको यहाँ तक? कोई दिक्कत, कोई परेशानी? फ़र्स्ट एडजस्टमेंट डन कर लिया, किसी को दिक्कत है तो बताइए। सर डब्ल्यूडीबी बोल रहा है, किसी के आगे कॉस्ट बोल रहा है, मैंने बताया ऐसा भी क्वेश्चन हम करेंगे जहाँ पे हमें पुराना डेप्रिसिएशन गिवन होगा, इसमें नहीं गिवन तो इसकी चर्चा नहीं कर रहे हैं। कहाँ पे? अच्छा यहाँ प्लांट एंड मशीनरी आएगा, ओके ठीक है। आगे कहता है डेटर वर्थ साठ लाख रुपए, तो साठ लाख है तीन जीरो हटाओ, यहाँ पूरा अमाउंट दे रहा है, हम हर जगह तीन जीरो रिड्यूस तो छह हजार। Less than six month old, out of the remaining debtor, यहाँ पे कितना दे रहा है?
पाँच
पाँच लाख है, तीन जीरो हटाओ, पाँच सौ consider as a bad which full provision is to be made, तो वो डूब गया, बैड डेट्स हो गया, प्रोविजन बनाया हो चाहे नहीं बनाया हो तो क्या फर्क पड़ता है, बैड डेट्स तो खर्चा है ना।
हाँ।
तो भाई सिंपल सी बात है, डेटर लिखा है हमने सात हजार, सात हजार में से छह हजार कहता है कितने टाइम का है?
छः महीने छः महीने हो गया।
छह महीने का। तो हम ऐसा करेंगे डेटर कर देंगे छह महीने से ज्यादा का एक हजार हो जाएगा, सिंपल सी बात करो, टोटल सात है, उसमें से सर छह हजार नहीं है वो साठ लाख है, तो साठ लाख में तीन जीरो हटा दो तो वो छह हजार ही कंसिडर करेंगे। तो टोटल सात है, इसमें से कहता है जी छह हजार छह महीने से कम के हैं, तो बाकी छह हजार जो होंगे वो छह महीने से ज्यादा के होंगे। तो हम डेटर को पता है कैसे प्रेजेंट कर देंगे, debtor more than six month, तो यहाँ पे एक हजार लिख देंगे, और फिर debtor less than six month कितने, छह हजार, इसी में से कह रहा है बैड डेट्स भी कर दो, बैड डेट्स कितने का, और बैड डेट्स अदर एक्सपेंस का पार्ट होता है, डबल एंट्री करेंगे ना हर एडजस्टमेंट का, तो बैड डेट्स कितने रुपए, पाँच सौ। समझ में आया नहीं आया? अब सर इसको लिखने का फायदा क्या हुआ, टोटलिंग करके तो वही आना है, तो जो भाई फॉर्मेट है लॉ की रिक्वायरमेंट हमें करना होगा। इससे पता है क्या, किसके लिए बना रहे बैलेंस शीट, अपने लिए बना रहे क्या, शेयर होल्डर। शेयर होल्डर को पता चल जाएगा अरे इतने सारे डेटर छह महीने से ज्यादा का, क्योंकि आप खुद दिमाग लगाओ, मैं किसी को, आप मेरे से उधार मांगने आओगे, दुकानदार है, आप बोलेगे मैं आठ महीने में पैसे दूँगा, तो मैं आपको जल्दी उधार नहीं दूँगा। तो अगर कोई डेटर छह महीने से ज्यादा का है, इसका मतलब उसमें संभावना ज्यादा है कि वो पैसे क्या होंगे, डूब जाएँगे, और यहाँ कुछ ना कुछ तो गड़बड़ हो सकता है। इसलिए बोला गया शेयर होल्डर को बताइए, अगर शेयर होल्डर को दिक्कत होगा तो वो पूछेगा, नहीं पूछता तो वो बर्बाद हो रहा है, उसकी जिम्मेदारी। शेयर होल्डर अगर नहीं पूछता तो उसकी जिम्मेदारी, हमने तो बताया है ना, कंपनी लॉ ने बोला हम तो आपको प्रोटेक्ट कर रहे हैं इन्वेस्टर, आपको डाउट था छह महीने से ज्यादा का डेटर क्यों था, आप पूछे मैनेजमेंट से, आप मालिक हो, अगर आप नहीं पूछ रहे हो कल के दिन कंपनी डूब गई तो I am not responsible, investor आप खुद रिस्पॉन्सिबल है, क्योंकि आपको पता था, आपने क्वेश्चन रेज नहीं किया। समझ में आई बात आपको? बस और कोई लॉजिक रीजन नहीं है इसके पीछे। अगले एडजस्टमेंट पे जाते हैं। Authorise capital consist दस लाख इक्विटी शेयर सौ रुपए का एक, तो दस लाख के हिसाब से सौ रुपए का एक दस करोड़। ऑथराइज कैपिटल दस करोड़ है, तीन जीरो हटा दो दस करोड़ में से, एक करोड़ में कितने जीरो? सात। दस करोड़ में आठ, तो आठ में से तीन जीरो हटाओगे तो बचेंगे पांच, तो ऑथराइज कैपिटल कितने आ गए?
एक लाख आ जाएगा।
एक लाख। मेरे हिसाब से जिन बच्चों को समझ में नहीं आया मैं यहां दिखा देता हूं आपको। दे रखा है यहां पे दस हजार, दस लाख तो पहले ही दे रखा है, गुना में सौ करोगे, तीन जीरो ये कैंसिल कर दोगे तो बचे कितने? एक लाख। सिंपल सी बात है, समझ में आई बात आपको? आगे कहता है out of which 44 lakh share issued and 50 per share called up and paid up, जिसमें से चार लाख इशू किए गए थे और उसने हमें सिर्फ पचास रुपए दे रखे हैं, called up and paid up. तो कोई बात नहीं जी, चार लाख रुपए है ना, तो आपका यहां पे क्या लिखेंगे कि चार lakh equity share at the rate fifty paid है ना, तो चार लाख इंटू फिफ्टी करो कितना बनता है? चार लाख इंटू में फिफ्टी बीस बनता है ना, तीन जीरो हटा दो तो बीस हजार ही आ रहा है। आप देखो ना, चार लाख इंटू में बीस तो कितने बन गए? बीस तो ये हो गया, एक दो तीन चार पांच और छह, दो करोड़। अब तीन जीरो हटाइए, कितने बन रहे हैं? तो पहले से ही बता रखा था बीस।
पाँच आएगा ना, पचास आएगा वहाँ पे, पचास आएगा भैया वहाँ पे, बीस की जगह पे।
कैसे
बीस की जगह पचास
ये बीस कहां बीस आएगा?
भैया वो पचास आएगा।
अरे एक मिनट एक मिनट,
डरा दिया भैया आप।
ये पचास है,
नहीं भैया अमाउंट पचास है।
अरे वो बीस।
भैया इंटू ट्वेंटी की जगह फिफ्टी करना है।
अच्छा हाँ फिफ्टी,
समझदार है तो।
चलो ठीक है ना, समझ में आ गया। ठीक है, पचास था, मैंने बीस लिख दिया, कोई बात नहीं। पचास के हिसाब से करा तो बीस हजार, तो ऑलरेडी आपको बीस हजार दे ही रखा था, तो ये एडजस्टमेंट का कोई मतलब नहीं था, बस ये नोट्स अकाउंट में आप अच्छे से दिखा दो इसलिए बताया गया था। समझे बात? आगे देखते हैं, प्रोवाइड, प्रोवाइड मतलब पहले नहीं दिया, ओके, ऑडिट फीस देना है, कितने देने हैं? ढाई लाख, तो ये हमारा एडजस्टमेंट का पार्ट है। तो एक बनाएंगे हम अदर करंट लाइबिलिटी, एक नोट बनाएंगे अदर करंट लाइबिलिटी, क्योंकि आउटस्टैंडिंग वहीं जाता है, तो नोट अदर करंट लाइबिलिटी क्या है हमारा? ऑडिट फी आउटस्टैंडिंग है ये, कितने रुपए? ढाई लाख है, तीन जीरो कम करके बात करें
ढाई सौ भैया।
ढाई सौ। अब इसके बाद डबल एंट्री करेंगे क्योंकि ऑडिट फीस तो खर्चा है, तो अदर एक्सपेंस में आ जाएगा ऑडिट फीस।
तो कितना था
समझे बात? किसी को कोई दिक्कत? आगे कहता है सर इसके अंदर प्रोविजन फॉर टैक्स भी है। सर प्रोविजन फॉर टैक्स की तो एंट्री हम सबसे लास्ट में पी एंड एल में करते हैं ना, तो पहले परसेंटेज था लास्ट वाले क्वेश्चन में, अब यहाँ परसेंटेज है नहीं, तो हम क्या करेंगे, अमाउंट डाल देंगे तो वहाँ काम आएगा। स्टार बनाना स्टार बना लो, याद रखना, याद रख लो, बड़ी सिंपल सी बात है। आगे चलते हैं, इंश्योरेंस प्रीपेड कितने, अस्सी हजार, तीन जीरो हटाओ तो अस्सी रुपए, तो यहाँ से क्या करेंगे, लेस कर देंगे, प्रीपेड कितने, अस्सी रुपए। अब भाई करंट एसेट्स का तो कोई पार्ट ही नहीं है, अदर करंट एसेट्स का कुछ है, मैंने बनाया नहीं बनाया, अदर करंट एसेट्स में सीधा अस्सी रुपए लिख दो जाके। अदर करंट एसेट्स जो बनाया है, नोट बनाने का क्या फायदा, दो चीजें नहीं है ना, तो डायरेक्ट लिख दीजिए अदर करंट एसेट्स में अस्सी लिख दिया। चलिए और आगे बढ़ते जाते हैं। The director have, director has recommended. अब सर रिकमेंडेड का मतलब क्या होता है, बोला गया कि ट्रांसफर जनरल रिजर्व में कितने कर देने हैं, दस लाख रुपए जनरल रिजर्व में। ओके, ये नए वाला जनरल रिजर्व है और यहाँ पे देखो पुराने वाला जनरल रिजर्व है, मैंने लिखा है ना यहाँ पे, ये पुराना वाला है। कहता है कि जनरल रिजर्व में ट्रांसफर करिए, कितने, अभी करेंगे एडजस्टमेंट, नोट बनाइए आप आराम से उसको लिखिए, अभी करेंगे एडजस्टमेंट हम।
भैया डी आर आर में करना है।
अच्छा ट्रांसफर टू डीआरआर कितने,
एक हजार।
एक हजार।
एक हजार रुपए, तो पहले से कितना था हमारा, चार हजार।
चार हजार।
तो मैं इसको ना अलग से अभी एडजस्टमेंट करूँगा, थोड़ा पेशेंस, बस थोड़ा सा, ठीक है। ट्रांसफर टू जनरल रिजर्व यहाँ भी करेंगे भाई चार सौ, बस थोड़ा होल्ड। इक्विटी शेयर को डिविडेंड पेड। अब सर यहाँ पे एक सबसे बड़ी समस्या,
पेड अप कैपिटल पे देना
डिविडेंड ना आपका पेड है। अब डिविडेंड की बात कर ही रहे हैं तो जगह है तो पूरी बात कर लेते हैं। चलिए, डिविडेंड तीन तरीके के होते हैं। अब कौन कौन से डिविडेंड होते हैं, मुझे स्पेस दिख नहीं रहा, कहां कराएँ,
नीचे कर दो भैया।
नहीं नीचे नहीं,
ऊपर कर दो।
नहीं करते हैं, रुक जाइए, यहां मिटा दूँगा। सर डिविडेंड बढ़ता कैसे है, ध्यान देना। सबसे पहले <coughs> कंपनी के अंदर दो तरीके का मीटिंग होता है, एक होता है हमारा जनरल मीटिंग, एक होता है हमारा एनुअल जनरल मीटिंग। दोनों में फर्क क्या है? जनरल मीटिंग कभी भी बुलाया जा सकता है किसी भी काम के लिए, और एनुअल जनरल मीटिंग सिर्फ और सिर्फ बैलेंस शीट बनने के बाद ही बुलाया जा सकता है, यानी तीस सितंबर तक बैलेंस शीट बन जाना चाहिए, उसके पहले बुलाया जाता है। सर दोनों में फर्क क्या है? जनरल मीटिंग किसी काम के लिए भी, भाई नाम चेंज कर रहे हैं, भाई हमने सोचा है कंपनी में ये प्रोग्रेस हो, ये हो, वो कुछ भी हो, लेकिन एनुअल जनरल मीटिंग में balance sheet, profit and loss देना मैंडेटरी है, और बाकी और भी चर्चा कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि भाई एनुअल जनरल मीटिंग है तो बोर्ड में, बोर्ड चाहता है हम कंपनी के नाम में चेंजेस कर रहे हैं, एड्रेस चेंजेस कर रहे हैं, तो बात नहीं होगा, होगा। अब सर जब एनुअल जनरल मीटिंग होता है ना तो बोर्ड बोलता है कि हमने इस बार प्रॉफिट कमाया इतना सारा, इतना सारा मतलब मान लेते हैं कंपनी ने एक करोड़ रुपए का प्रॉफिट कमाया और हमने इस बार इस प्रॉफिट में से दस परसेंट डिविडेंड देने का फैसला किया है, या नब्बे परसेंट डिविडेंड यानी नब्बे लाख रुपए सब में बांटने का फैसला किया और दस परसेंट हम रिजर्व में रखने का फैसला कर रहे हैं। क्या मैंने रिकमेंडेशन दिया है आप सबको, मैंने पूछा है आपसे, मैंने बोला नब्बे लाख इस बार हम डिविडेंड देते हैं, आप अगर बोलते हो सर ठीक है नब्बे लाख डिविडेंड दो, दस लाख रखो, तो ये हो गया। मैंने जब बोला ना कि हम नब्बे लाख रुपए डिविडेंड देने का सोच रहे हैं, ये रिकमेंडेशन है। आपने बोला ठीक है दे दो, ये डिक्लेयर्ड हो गया। जब मैं बोल रहा हूं तो क्या है रिकमेंडेशन, आपने ओके कर दिया तो क्या हो गया डिक्लेयर, और मैंने आपके बैंक में ट्रांसफर कर दिया तो क्या हो गया पेड। तो पहले तीनों में डिफरेंस समझो। अब मेरे रिकमेंडेशन कर दिया मैंने कि मैं दूंगा और आप सभी मना कर दो तो क्या वो डिविडेंड पेड होगा? नहीं होगा। तो जब बोर्ड डिविडेंड को रिकमेंडेशन करता है ना तो हंड्रेड परसेंट श्योरिटी होगा क्या कि वो पेमेंट होगा ही? सर वोटिंग करवाएंगे, वोटिंग दो तरीके से होता है, शो ऑफ हैंड होता है और बाय पोल होता है, ये आप लॉ में पढ़ोगे। और जब वोटिंग करवाएंगे ना हम, तो वोटिंग करवाने के अंदर इक्यावन परसेंट का रेशियो देखा जाता है, आपको भी पता होगा। अगर इक्यावन परसेंट से ज्यादा लोग बोलते हैं कि सर डिविडेंड दे दो तो वो डिक्लेयर हो जाएगा। अगर इक्यावन परसेंट लोग बोलते हैं नहीं ऐसा नहीं चलेगा, हंड्रेड परसेंट दो, तो डिविडेंड डिक्लेयर नहीं होगा, होगा कोई और अमाउंट। अब सर दो तरीके का डिविडेंड होता है, एक तो आपको पता चल गया डिक्लेयर्ड और एक रिकमेंडेशन। रिकमेंडेशन का ही दूसरा नाम है प्रपोज डिविडेंड, सुना होगा कभी। प्रपोज का मतलब क्या, डायरेक्टर ने प्रपोज किया है कि आपको इतना डिविडेंड दे रहे हैं, क्या चाहिए आपको, तो ये क्या हो गया हमारा प्रपोज डिविडेंड या फिर रिकमेंडेशन। अब एक बार हमने क्या करा, जनरल मीटिंग बुला ली, जनरल मीटिंग बुलाया और बोला भाई इस बार कंपनी की प्रोग्रेस के बारे में बात करेंगे। तो जनरल मीटिंग कब होता है?
कभी भी इम्पोर्टेंट काम है।
कभी भी हो सकता है, बिजनेस आवर में। इस बार कंपनी को बहुत बड़ा टेंडर मिला है, उस टेंडर के हिसाब से जब टेंडर मिल गया है, हमें लगता है कि हम इस बार बहुत अच्छा मुनाफा कमाएंगे, साल के एंड तक तो एक करोड़ रुपए हमारा फिक्स इनकम है ही है, जिसमें से पचास लाख तो अभी आ गया है। तो हम क्या करते हैं, बैलेंस शीट बनेगा तो बनेगा, दोबारा हम आपको बुलाएंगे एक बार और, कब बुलाएंगे? एजीएम में। अभी हमने डिसाइड किया है कि आपको दस लाख रुपए डिविडेंड बांटने की सोच रहे हैं। साल यहां से स्टार्ट होता है, यहां खत्म होता है, और इस साल के बीच में मैंने मीटिंग बुला लिया है। तो जब भी कोई काम साल के बीच में होता है बोलते हैं इंटरिम।
साल के बीच में जब भी कोई काम करोगे इंटरिम या इंटरिम बोल लो। इंटरिम का मतलब क्या हो गया? साल के बीच में काम हो रहा है। मैंने इस दिन बुला के बोला जी हम 10 लाख रुपए का डिविडेंड आपको बांट रहे हैं, ठीक है, आप सभी ने बोला बांटो, बांट दिया, तो ये डिविडेंड को बोलेंगे इंटरिम डिविडेंड। तो आपने सुना होगा, कई बार देखा भी होगा इंटरिम डिविडेंड, शायद लास्ट क्लास में भी इंटरिम डिविडेंड आया था या नहीं आया था पता नहीं, आया था इंटरिम डिविडेंड। अब आ गए हम लास्ट में एनुअल जनरल मीटिंग में, मैंने बोला भाई इस बार 1 करोड़ का प्रॉफिट मैंने बोला था, याद है ना, हो गया है, और हम सोच रहे हैं 90 लाख रुपए का डिविडेंड दे, आप सबने बोला यस दो। तो अब बोलूँगा भाई 90 लाख रुपए में से 10 तो पहले दे चुका हूँ,
लक्ष्मी आ रही है।
90 में से तो याद है इंटरिम दिया था, दिया था, तो अब कितने बटेंगे आप में? 80 बटेंगे।
सो सैड।
ऐसा भी हो सकता है एक्सक्लूडिंग इंटरिम डिविडेंड में 90 दे रहा हूँ, तो इसका मतलब 10 दिए थे वो अलग, 90, और अगर मैं बोलता हूँ इंक्लूडिंग इंटरिम डिविडेंड
तो अस्सी मिलेगा।
तो फिर 80 मिलेगा, ठीक है ना। तो क्वेश्चन एग्जामिनर बोल सकता है, बड़े सारे क्वेश्चन देखेंगे उस तरीके का होगा। तो सबसे पहले आपको बात समझ में आया। तो सर अगर बोर्ड रिकमेंडेशन करे या बोर्ड प्रपोज करे तो वो डिविडेंड, इतनी बात तो पक्का है कि वो डिविडेंड मिलेगा या नहीं मिलेगा तय नहीं है। इसी पे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 4 आया और अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 4 ने बोला भाई पहले क्या होता था, बोर्ड प्रपोज करता था डिविडेंड और हम सीधा उसे लाइबिलिटी में डाल देते थे, प्रपोज डिविडेंड यानी प्रोविजन फॉर टैक्स में। धीरे धीरे देखा बहुत सारी कंपनी में शेयर होल्डर मना कर देते थे। अब बैलेंस शीट बनने के बाद शेयर होल्डर मना कर रहा है, हमने तो सोचा हम प्रपोज कर रहे हैं, शेयर होल्डर भाई मना तो करेंगे नहीं, वो तो यस ही बोलेंगे, और हमने लाइबिलिटी बना के बैलेंस शीट प्रेजेंट कर दिया। कुछ शेयर होल्डर ने ऑब्जेक्शन उठाया, ये क्या डिविडेंड तो मैंने बताया ही नहीं कि देना ही देना है, कैसे आ गया यहाँ पे डिविडेंड। तो बात सही है, बहुत सारे शेयर होल्डर ने ऑब्जेक्शन उठाया कि हमारी मर्जी के बिना तुम डिविडेंड दे रहे हो, लाइबिलिटी में लिख रहे हो। अब बैलेंस शीट तैयार है, सब कुछ बन चुका है, बोला हम नहीं ले रहे डिविडेंड। अब बैलेंस शीट क्या हो गया, गलत। अब बैलेंस शीट दोबारा बनाओ। तो बोर्ड ने बोला, लॉ ने बोला भाई अब से प्रपोज डिविडेंड बैलेंस शीट का हिस्सा नहीं रहेगा, वो कहां आएगा, बैलेंस शीट के नीचे फुट नोट में एज अ कंटिंजेंट लाइबिलिटी। समझ में आई बात आपको? लेकिन अगर वो फाइनल पेड हो जाता है तो बस प्रॉफिट में से माइनस हो जाएगा। कहां से माइनस होगा? तो अब हमारा यहां पे मुद्दे की बात है कि यहां पे डायरेक्टर ने रिकमेंडेशन किया है कितने परसेंट डिविडेंड होगा, 8% पेड अप कैपिटल पे। अब क्वेश्चन हमें पता नहीं चल रहा कि ये फाइनल पेड हुआ नहीं हुआ। अगर आप अजम्पशन लेते हो कि जो डायरेक्टर ने रिकमेंडेशन किया फाइनल पेड हो गया, तब तो 8% निकाल के प्रॉफिट में से माइनस करेंगे। अगर आप मानते हो ये ओनली रिकमेंडेशन रिकमेंडेशन ही रह गया, तो इस 8% को निकाल के लिखेंगे तो सही, लेकिन बैलेंस शीट के नीचे फुटनोट में। समझ में आई बात आपको? तो अगर हम इसके देखें, आपके बुक में भी देखोगे तो अगर इसने नोट्स नहीं डाला है,
हाँ प्रॉफिट हो गया तो दो टैक्स
नोट नहीं डाला है तो इसने आठ परसेंट डिविडेंड निकाल दिया होगा। डाल रखा है नीचे नोट, देखो मिल जाएगा आपको dividend propose to be distribute equity share holder next year part है एस फोर कुछ लिखा होगा नोट सबसे लास्ट में देखो,
हाँ लिखा हुआ
है ना? तो ये कहां डाल देंगे सिर्फ फुट नोट में। समझ में आया? A S four accounting standard four कहता है। तो सर ये इतने बीच बीच में लॉ वगैरह आ रहे हैं, ये सब हम कहां से पढ़ेंगे? जितनी बातें बता रहा हूं सिर्फ उतने ही याद रखना, उससे एक्स्ट्रा आपको नहीं याद करना।
ये तो कितना भी
ये पता है आपसे क्यों पूछा जा रहा है? कंपनी लॉ आपके थर्ड सेमेस्टर में था ना मेरे ख्याल,
वो भी हो गया।
<laughs> ओबी हो गया
और बस पढ़ाई नहीं हुई।
हो गया।
तो फिर पता नहीं चलेगा। बाकी जो बच्चे सेकंड सेमेस्टर में उसके पास भी लॉ होगा,
कॉर्पोरेट
कॉर्पोरेट लॉ है, है या नहीं है, कंपनी का कॉर्पोरेट लॉ के नाम से। तो इसलिए आपको पढ़ाया जा रहा है सेकंड सेमेस्टर वालों को लॉ पढ़ो और यहां ज्यादा दिक्कत ना आए। फोर्थ सेमेस्टर वाले प्रोग्राम को इसलिए पढ़ाया जा रहा है भाई पढ़ के आए हो तो दिक्कत ना आए। तो एग्जामिनर सोच रहा है आप तो बहुत ट्रेंड हो लॉ में, लेकिन ओपन बुक वाले बच्चों से पूछो उसे क्या कराया, हाँ वो उनके अकॉर्डिंग।
क्या करा रहे हो भैया?
तो मैं अभी बता रहा हूं सिर्फ इस पॉइंट्स पे बात करते हैं, आगे नहीं। आप यहां तक बताइए, मैं प्रपोज डिविडेंड नहीं लूंगा, इसको पूरे पॉइंट को छोड़ा है मैंने पॉइंट नंबर सिक्स को, और एक पॉइंट ऊपर छोड़ चुके हैं advance tax. It has been decide write off half of preliminary expense. Okay, half of preliminary expense को राइट ऑफ करने की बोल रहा है, तो माइनस कर देते हैं राइट ऑफ,
दो सौ।
तो 200 माइनस होके बच गए कितने? तो आपको अच्छे से याद होगा 200 जो राइट ऑफ हुआ ये आ जाएगा अदर एक्सपेंस में
बाकी जो दो सौ बचा हुआ आ जाएगा non current
200, और बाकी जो 200 बच गए हैं ये कहां चले जाएगा?
other non current assets
ये रहा ना, लिखा है ना नोट में, चला जाएगा। अभी रुक जाओ, एक साथ नोट का टोटल करेंगे। कहता है previous year figure does not given, हमें नहीं गिवन तो हमें चाहिए भी नहीं, ठीक है। अब फटाफट से हमने जो जो चीजें छोड़ा है एक बार टोटल करेंगे, फिर प्रॉफिट निकालेंगे, उसके बाद टू बी कंटिन्यू हम आगे चलेंगे। तो मैं एक बार इसमें एडवांस टैक्स का अगर हमें सेटलमेंट करना है तो वो चीजें देख लेते हैं। एडवांस टैक्स का सेटलमेंट होगा,
advance income tax और इनकम टैक्स इनकम टैक्स होते ही भाई होता
होता है
नहीं लेके आया खतरनाक
कब लेके आए कॉर्पोरेट लोग
खुद तेरे भी लिया था।
पचास घंटा से भी है।
कॉर्पोरेट नॉलेज है।
ठीक है, चलिए देखें आगे कंटिन्यू।
अरे हाँ भैया क्या
अब टोटलिंग पे ध्यान दें, एक एडवांस टैक्स पे लगवाया था, एडवांस टैक्स को आप कहां डाल सकते हो, दो ऑप्शन है। एडवांस टैक्स के ऊपर पूरी एक क्लास जाएगी। अभी दो ऑप्शन है, एडवांस टैक्स दिया तो सरकार को हमने एडवांस पैसा दे रखा है, तो एक तरीके से डाल दो आप short term loan and advance. Short term loan and advance कहां बनता है, जो अदर करंट लाइबिलिटी सबसे लास्ट में उससे ऊपर बनता है, थोड़ा सा अदर करंट लाइबिलिटी से ऊपर बनता है ना लोन एंड, तो वहां पे डाल दो एडवांस टैक्स, और एडवांस टैक्स का अमाउंट कितना था हमारा, आठ सौ रुपए। Short term loan and advance directly लिखिए और वहां पे डालिए कहां, करंट एसेट्स के अंदर डायरेक्ट, क्योंकि एक ही अमाउंट है तो लिखने की मेरे को जरूरत नहीं है। देख लेते हैं कुछ बच्चों का कमेंट भी आ रहा है, नहीं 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 सर तीन जीरो कम क्यों किया है? तीन जीरो इसलिए कम किया है क्योंकि इन सभी में मैंने कम किया है तीन जीरो, और जो एडजस्टमेंट में डिजिट है वो तीन जीरो के साथ है, तो भाई हर जगह हमें तीन जीरो रिड्यूस करके चलना होगा। इस सब में तो कम कर ही दिया हमने क्योंकि ऊपर ही बोल रखा था, तो एडजस्टमेंट भी है इसलिए हमने कम कर दिया है। चलिए अब बहुत इंपॉर्टेंट इधर आ जाइए, जो एडजस्टमेंट छोड़ा था इधर ओल्ड सरप्लस है, यहां लिखेंगे न्यू सरप्लस, यहां लिखेंगे new surplus. Sir new surplus की अगर हम बात करें तो न्यू सरप्लस क्या होता है सर? न्यू सरप्लस क्या होता है जो आप पी एंड एल से निकालोगे न्यू सरप्लस। अब इस सरप्लस में से क्या-क्या माइनस होता है? इस सरप्लस में से डिविडेंड माइनस होता है, डिविडेंड है नहीं, मैं लिख देता हूं क्या-क्या माइनस हो सकता है। एक डिविडेंड माइनस होता है, और क्या होता है, नए वाला जनरल रिजर्व माइनस होता है, और क्या होता है, और डीआरआर है तो वो भी माइनस होगा, और क्या होगा, कोई जीआर है तो वो भी माइनस होगा, सब माइनस होगा इस न्यू वाले में से। रुकिए रुकिए थोड़ा रुकिए। अब यहां से डिविडेंड माइनस होगा, इट इज अ एक्सपेंस, तो इसका दूसरा कोई एंट्री नहीं होना। अब आपने नया जीआर करा, यहां से माइनस करोगे और यहां प्लस करोगे, देखो रिजर्व एंड सरप्लस के अंदर घूम रहा है एंट्री, मैं दूसरे मार्कर से लिख देता हूं। यहां से डीआरआर तो नए वाले सरप्लस में से माइनस करोगे, अभी जो भी आएगा मैं करूंगा। जैसे जीआर कितने का था क्वेश्चन में दे रखा था शायद आ, चार लाख था, कितना था, चार लाख तीन जीरो कम करते हैं, तो यहां माइनस किया हमने चार सौ, ये प्रॉफिट में से माइनस हो रहा है और यहां जुड़ गया भाई आपका प्रॉफिट कहीं बाहर तो गया नहीं ना, तो हमने क्या करा, प्रॉफिट को घटाया और रिजर्व में डाल दिया, यानी माइनस प्लस हो जाएगा यहाँ पे। अगला कहता है यहाँ पे डीआरआर कितना बनाना था, 10 लाख यानी 1000, तो डीआरआर हम यहाँ से माइनस करेंगे कितना, और वापस यहाँ ऐड कर देंगे न्यू वाला। समझ में आ रही है बात आपको? तो देखो 10,000 भी 10 लाख वाले में 3 जीरो घटा के ये भी हो गया। इक्विटी शेयर को देना है नहीं क्योंकि रिकमेंडेशन है, रिकमेंडेशन करेंगे नहीं तो सबसे नीचे बैलेंस शीट में नोट दे देंगे कि ए एस फोर के अकॉर्डिंग ये एक रिकमेंडेशन है तो इसका कोई ट्रीटमेंट अभी नहीं होना। सर इक्विटी शेयर पे कैसे निकाले 8%? तो जो पेड अप कैपिटल है
यानी बीस हजार का
20,000 का 8%, सोलह सौ तीन जीरो और लगा लो चाहे तो, ठीक है, या फिर 1600 बोल के कर सकते हो।
सोलह सौ।
अब बताइए एडजस्टमेंट देखिए, कोई सा एडजस्टमेंट मैंने छोड़ा नहीं है। अब फटाफट टोटलिंग करेंगे, ये आ जाएगा हमारा 28, 500, ये आ जाएगा हमारा 13, ये आ जाएगा 18। जी बच्चे टोटल करें फटाफट से, टोटल करें। अब देखो ये आया ही नहीं change in inventory. Sir closing stock दे रखा है change in inventory, change in inventory तो हमारा परचेज, उसके नीचे चेंज इन इन्वेंट्री आता है। तो हमेशा याद रखना जो क्लोजिंग स्टॉक ट्रायल में होता है ना, वो कभी भी चेंज इन इन्वेंट्री का पार्ट नहीं बनता, हमेशा सिर्फ बैलेंस शीट में जाता है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे इसका कोई रेलिवेंसी, आप सोचोगे ना कि पी एंड एल में कुछ नहीं दे रखा माइनस करके दिखा दे, तो ट्रायल में होगा तो वहाँ जाएगा। अभी आप लिख लो, अगली क्लास में कुछ एक एडजस्टमेंट है उसके ऊपर प्रॉपर नोट बना के दूँगा मैं, मतलब क्लास में करवाऊँगा, ठीक है। तो इसका कोई काम नहीं हुआ। अब आगे बात करते हैं सर इसका, ये तो टोटल यही रह जाएगा 20,000। फटाफट से देखो कितनी जल्दी जल्दी, बस इसमें अकेला यही रह गया 800। अब इसमें 80 माइनस हुआ तो 200, इसका टोटल करके बता दो फटाफट कर दो, 400 5 900, 9 2 11, 1350, 1370, 1400, सही से टोटल कर लेना, ये कर लो टोटल
तीन हज़ार छः सौ पचास।
तीन हजार छह सौ पचास।
छः सौ पचास।
अब ये कर देते हैं, छह पांच सौ माइनस करोगे तो 5500, कितने आ गए 6500। अब ये कर लेते हैं बैंक का टोटल, अब 200 ये तो कर ही दिया। अब हाँ इंटरेस्ट वाला पॉइंट कहता है कि डिबेंचर का इंटरेस्ट हाफ ईयर का पेंडिंग है, बोला था कहीं मैंने ध्यान नहीं दिया या देखा नहीं। हाँ डिक्लेयर्ड हाफ नहीं कहता, कुछ भी नहीं कह रहा डिबेंचर के बारे में, तो भाई कोई फायदा नहीं हुआ इसका नोट बनाने का, तो, तो 600 रुपए आएगा, कोई बात नहीं। ऑडिट फीस अकेला ढाई सौ। तो ये तो बड़ा आसान सा नोट हो गया, ये सबसे लास्ट में, इसको हाथ नहीं लगाना अभी, हो गया। अब नोट नंबर आपने डाला है, नोट नंबर आपने बैलेंस शीट जो फॉर्मेट बनाया है वो डाला है, तो सबसे पहले आप डालिए, वहाँ पे लिखिए शेयर कैपिटल पे एक, रिजर्व एंड सरप्लस पे दो, तीन, चार, नोटिंग कर दीजिए और मुझे बताते जाइए सर इसको ये नंबर दे दो तो मैं दे दूँगा। यहाँ पे
कितने नंबर देते हैं?
आप गिनती लिख दीजिए वहाँ पे,
जिसका काम नहीं है उसका
जिसके आगे कोई काम नहीं है या अमाउंट नहीं है ब्लैंक छोड़ दीजिए आप।
एक ही का बनाया
और जो डायरेक्ट अमाउंट लिख दिया वो भी तो उसका भी तो कोई काम नहीं है।
चार
अदर करंट लायबिलिटी का बना
बना तो रखा है तभी तो लिखा
Provision for provision short term provision में जाएगा ना,
अदर लाइबिलिटी कहाँ
डायरेक्ट बन चला जाएगा short term provision current liability में।
शॉर्ट टर्म
शॉर्ट टर्म प्रोविजन का नोट ही नहीं बनाया मैंने।
सात तक बन
अब चलिए सबसे पहले आपने बैलेंस शीट में नोट दे दिया, इसको क्या नंबर दिया चेक करिए,
किसको गया? पीपीई को चार।
चार दिया है।
सबका एक ही आंसर होना चाहिए। इसका क्या नोट? कोई नहीं। इसका क्या नोट?
एक।
एक हमेशा रहता है।
तो टॉप पे रहता है ना भाई?
टॉप पर
नहीं नहीं
पाँच है भाई, क्या कर रहे हो?
पाँच ही होगा।
चार तो शॉर्ट टर्म प्रोविजन का होगा ना, चार तो।
शॉर्ट टर्म प्रोविजन हमने नहीं बनाया तो स्किप कर देंगे उसको। शॉर्ट टर्म प्रोविजन नहीं बनाया तो स्किप कर देंगे। अगर आपने बना रखा है, अलग से बनाना चाहते हो तो लिख सकते हो, ठीक है ना।
ठीक है ना?
चलिए आगे चलते हैं। सैलरी, इसका पी एंड एल का पार्ट है, बताओ पी एंड एल में भी दो नोटिंग भाई, पी एंड एल में भी देना है नोटिंग,
सैलरी एम्प्लॉय बेनिफिट
सैलरी का बनाया भैया आठ। आठ फिर नौ बनाया था दस बनाया था अदर एक्सपेंस ग्यारह।
बताएँ।
भैया आठ लिख लो भैया।
आठ एम्प्लॉय बेनिफिट का आप भी बताओ भाई जो लाइव क्लास में है।
अदर एक्सपेंस ग्यारह।
ग्यारह, डेप्रीशिएशन
डेप्रिसिएशन आपका हो गया भैया दस।
दस,
ट्रेड रिसीवेबल हो गया एक
ट्रेड रिसीवेबल छह,
छः। कैश एंड कैश इक्विवेलेंट सात।
सात,
अदर नॉन करंट एसेट भैया आपका पाँच।
पांच,
फाइनेंस कॉस्ट नौ।
नौ,
सेकंड उसको डाल दो।
ये तो सेकंड ही होगा हमेशा, ये थ्री हो गया।
और वो थर्ड होगा भैया।
थ्री, थ्री कैसे होगा अदर करंट लाइबिलिटी?
तीन ही तो आ गया भैया।
हाँ तीन है, ठीक है, और कुछ नहीं बचा। टोटल उठाइए फटाफट पुट करिए, टोटल उठाइए फटाफट पुट करिए और पी एंड एल का प्रॉफिट निकालिए, कैसे निकालना है।
के बाद कौन सा है?
मैं वेट कर रहा हूं आप सभी का।
वो लिखता रहे फटाफट। तीन ही एंट्री बनाने दो भाई।
अरे टेंजिबल के बाद कौन सा है?
टेंजिबल के बाद ये पाँच मैं टेंथ की बात कर रहा हूँ।
अरे पीपी
लेकिन टेंथ का ले रहा उसका आता है नोट करना टोटल पाँच।
समझ में आ रहा है ना कैसे टोटल उठा के लिखना ही तो प्लॉट करना है। बैलेंस शीट का टोटल तो अभी कर ही नहीं सकते क्योंकि रिजर्व एंड सरप्लस गया नहीं है। पी एंड एल का जल्दी बता दो।
तेरह सौ पचास।
मुझे लगा इसको छुपा
तेरह सौ पचास। अठारह हज़ार है। पैंतालीस आठ सौ पचास। पैंतालीस आठ सौ
चेंज इन इन्वेंट्री जब क्लोजिंग स्टॉक होता है ना तो कभी नोट नहीं बनता, सिर्फ बैलेंस शीट में जाता है, पी एंड एल का कोई हिस्सा नहीं होता। मैं इसके लिए नोट लिखवाऊंगा अगली क्लास में।
रुक जा, जल्दी जल्दी क्या होता है?
नोट्स टू अकाउंट्स डन हो गए ना तो बैलेंस शीट का फॉर्मेट भी बना के उसमें लिखना है। स्टार्टिंग में आप बना लेते, अभी नोट्स टू अकाउंट डन हो गए, इसके बाद जैसे खत्म होगा ना बैलेंस शीट का फॉर्मेट बनाना है, पी एंड एल का बनाना है और फिर आप पुट करना है। अभी आप बनाना स्टार्ट कर दो बैलेंस शीट का फॉर्मेट।
फोर्टी फोर्टी सेवन एट रुक जाना, करने तो देगा।
अरे यार ये रहा था
क्रेडिट रिसीवेबल पैंसठ हज़ार, रुक जा अभी।
अरे निधि कॉर्पोरेट अकाउंट में दो या पांच नंबर की थ्योरी आएगा, उसके लिए आप इतनी टेंशन मत लो, मैं वो बाद में बताऊंगा आपको।
प्लांट प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी
सर corporate accounting की थ्योरी भी दे दे।
रिजर्व एंड सरप्लस का
किसने बोला पचास परसेंट थ्योरी आता है? भाई पांच से सात नंबर का थ्योरी आता है।
पागल वागल हो गया बच्चे लगता है।
आपके side notes to accounts done हो गया।
क्रेडिट पेबल सोलह थोड़ी वहाँ लिखा है पैंसठ सौ
हाँ मेरी साइड से नोट्स टू अकाउंट डन है, दो नंबर ओपन है क्योंकि आपसे प्रॉफिट का इंतजार है।
तो तेरा अच्छा क्रेडिट पेबल तो कुछ है ही नहीं, कहाँ देख रहा तू? क्रेडिट पेबल होगा होगा तभी तो लिखेगा।
इसका टोटल चार का टोटल करो।
पहले तो होगा।
पी एंड एल का प्रॉफिट जल्दी निकालो, हर किसी का सेम आना चाहिए।
एम्प्लॉय बेनिफिट का आपका आ रहा कहाँ गया? फाइनेंस कॉस्ट का आ रहा आपका छः सौ। डेप्रिसिएशन कितना आ रहा? तीन हज़ार छः सौ पचास। अदर एक्सपेंस, अदर एक्सपेंस
पी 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 पी
चौदह हज़ार सौ पचास नहीं आ रहा। अबे
बीस तीस तीस चालीस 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 इक्यावन इक्यावन उनसठ उनसठ
सही जोड़ा, पागल है क्या तू? अट्ठाईस पाँच सौ प्लस तेरह पचास प्लस अठारह हज़ार। यही तो आ रहा है।
उसमें चौदह हजार लिया लैंड एंड बिल्डिंग। वो जो लैंड एंड बिल्डिंग है ना उस पर टैक्स जो लगा चौदह हजार का लगा टैक्स।
हाँ
चौदह हजार बुक में उसकी को, जो कॉस्ट है वो तीस हजार है, लेकिन अलग से जो साइड में अमाउंट वो चौदह हजार है।
अभी नहीं बता रहे, अब गलत करा रहे तुम।
ब्लंडर हो गया भैया।
अब क्या
कॉस्ट कह रहे हो, मेरे समझ में नहीं आया।
एक बार देख लो।
भैया ट्रायल बैलेंस में ना दो अमाउंट दे रखे हैं।
दो एक कॉस्ट है और एक अलग से है वो।
और एक उसमें दे रखा फिगर में।
एक फिगर में।
अरे आपने बताया क्यों नहीं?
वही तो पहले
तो कोई दिक्कत नहीं है। देखो लैंड एंड बिल्डिंग पे बोल रहे हैं सर एक कॉस्ट दे रखा है और बाहर एक बैलेंस दे रखा है, तो जो अंदर कॉस्ट है ना, अगर इस एस एल एम बोलता तो कॉस्ट पे लगाते, डब्ल्यू डी बी बोलेगा तो डायरेक्ट बाहर वाले पे लगाना है। तो डब्ल्यू डी बी आपका वैल्यू किस पे, लैंड एंड बिल्डिंग पे क्या बोलता है, डब्ल्यू डी बी,
ऐसे ऐसे
ऐसे
एस एल एम बोलता है लैंड एंड बिल्डिंग पे, तो कॉस्ट पे ही लगाएँगे, ठीक लगा है। और फर्नीचर पे बोलता है डब्ल्यू डी बी, तो फर्नीचर के बाहर कोई अमाउंट है, बाहर कितना है, 800 है।
आठ सौ।
दैट्स वाई यहाँ पे क्या लिखना है अब आपने, और 800 का लगाना है कितने परसेंट, 5% यानी 40, तो ये कितने आएँगे
चालीस।
सात सौ साठ।
760, ये ध्यान नहीं दिया हमने, तो 800 का 80,
दस परसेंट दे रखा भैया।
अस्सी सात सौ बीस।
720। इसके बाद ये कितना प्लांट एंड मशीनरी बाहर, बाहर 10,000 है,
दस हजार।
यस भैया दस हज़ार।
10,000 है, 10,000 पे कितने परसेंट, पहले ये तो चेक कर लो एसएलएम की डब्ल्यूडीबी, तो 10% यानी 1000, ये आएगा
दस परसेंट। W D B.
नौ हज़ार।
9000, ठीक है।
लैंड और जो बिल्डिंग है वो पंद्रह हजार ही तो आएगा ना, क्योंकि पंद्रह हजार में से माइनस होगा। चौदह चौदह।
बिल्डिंग दे रखा है आपको, पहले ये तो देखो भाई एसएलएम किस पे बोला है, आप पढ़ ही नहीं रहे।
बिल्डिंग पे एस एल एम बोला है।
लैंड एंड बिल्डिंग।
लैंड एंड बिल्डिंग पे एसएलएम है, तो अगर लैंड एंड बिल्डिंग पे आपका एसएलएम है ना, तो लैंड एंड बिल्डिंग जो यहाँ आएगा, बाहर कितने हैं, यहाँ आएगा 14,000, लेकिन डेप्रीशिएशन तो 1500 ही रहेगा, ठीक है।
चौदह।
तो ये आ जाएगा हमारा 12। सर ये ऐसा क्यों हुआ? देखो एसएलएम लगता है ओरिजिनल कॉस्ट पे, डेप्रीशिएशन निकालने के लिए कॉस्ट का इस्तेमाल हो गया, बाहर वाले डिजिट को लिख लिया, तो डेप्रीशिएशन मैंने पता है किस पे निकाला है, 3000 पे ही निकलेगा क्योंकि एसएलएम है।
उसके अंदर।
10% था क्या, 5, ये रहा, तो बारह पांच सौ, इसका टोटल कर देता हूं मैं
नौ इक्कीस इक्कीस अट्ठाईस अट्ठाईस।
अट्ठाईस आ रहा है।
भाई। अब ये डेप्रीशिएशन का नोट भी गलत हो गया, फटाफट मैं चेंज कर देता हूं इसको।
लिख दिया मैंने।
बारह नहीं इक्कीस सात।
बारह नौ इक्कीस और अबे वो हजार में नहीं है, सात सौ है वो।
1680 लेना है
इधर मैं गलत हो
डेप्रीशिएशन,
प्रैक्टिकल सोलह सौ अस्सी।
सात पाँच बारह। बाईस
मैं इसका टोटल कर देता हूं बारह पांच सौ,
पाँच सौ बीस।
इक्कीस बाईस। बाईस।
कितने बार 4 आ गए
बाईस बाईस।
नहीं भाई सही निकाला मैंने।
हाँ हाँ ठीक है ना बाईस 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 बीस।
गलत गुस्से में गिर जाएगा।
ज़ीरो लिख लिया सात सौ बीस के बाद।
सर। प्रोविजन फॉर टैक्स दो लाख चालीस है, तीन जीरो हटाओ और पी एंड एल में लिखो 2400 लिखना है पी एंड एल में।
करिश्मा हो गया भैया दो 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 ज़ीरो।
भैया इतना बड़ा मिस्टेक नहीं हुआ है, वो सिर्फ यहाँ हुआ था, वो नोट में बस चेंज कर दिया मैंने। नोट तो अभी नोट ही नहीं किया आपने, जो आप टेंशन में आ रहे हो, नोट तो आप करोगे नोट आप।
आंसर भी क्या है?
भाई पी एंड एल का प्रॉफिट बता दो क्या आ गया, मेरा काम पी एंड एल के प्रॉफिट पे जाने का है। और छोटे छोटे अमाउंट है, जल्दी जल्दी जोड़ के माइनस करो।
आठ आएगा।
कुछ नहीं, कट जाएगा।
पच्चीस अस्सी भैया पच्चीस अस्सी आएगा ना ये?
क्या ये
डेप्रिसिएशन।
पंद्रह दस पच्चीस, अच्छा हाँ मैंने सौ मान लिया उसको,
तभी गलत हो गया।
पच्चीस अस्सी, पच्चीस अस्सी।
एक मिनट।
धक्के मार के
भाई आया किसी का आंसर?
एक मिनट भैया आ ही गया।
पढ़ा
माइनस प्लस चार सौ।
पीछे बैलेंस शीट में चेंज नहीं, बैलेंस शीट में नहीं लिखा सरप्लस है। पहले ही सरप्लस बैलेंस शीट में।
बिफोर टैक्स तो भैया आ गया।
मुझे आफ्टर टैक्स चाहिए क्योंकि यहाँ प्रॉफिट हमेशा न्यू सरप्लस में आफ्टर टैक्स आता है।
ये देख, हमने दो बार काटा
भाई जो बच्चे लाइव में देख रहे हैं जल्दी जल्दी निकाल के बताएँ, जिसका डाउट है डाउट भी पूछें।
चौबीस सौ। शॉर्ट टर्म लोन
एंड एडवांस
आ गया भैया पच्चीस पचास।
कितने जी?
पच्चीस पचास।
पच्चीस पचास आ गया। तो यहाँ पे हमने लिखा पच्चीस पचास, ठीक है।
पचास।
अब देखिए
भैया जो दूसरा जी आर लिखा आपने वो।
डिविडेंड,
भैया जो दूसरा जी आर लिखा आपने उसमें डिविडेंड के नीचे फिर जी आर है फिर डी आर फिर जी आर लिखा है।
अच्छा ये जी आर दो बार लिख दिया गलती से, ठीक है।
भैया पहले ही
तो अब देखो टोटल कैसे करेंगे, 850 पुराना, 2550 नया, माइनस 400 माइनस
तुम मत करना यार।
1000, तो 2000 आ गया ये, ठीक है। और ये आ गया 3400 और ये आ गया
मेरे बचता ही
5000, तो जी 3400, 2000, 1000 और 5000, 11000।
फाइनली क्या आ रहा है?
चार सौ।
नोट नंबर टू पे उठा के लिखो। अब बैलेंस शीट का टोटल कर लो।
टोटल एक ही मेरी तरह।
ले ले।
समझ में आया क्वेश्चन? चलिए नोट करिए। जिन बच्चों ने नहीं करा तो तसल्ली से सबसे पहले इसका, इस क्वेश्चन में जिसको डाउट है ना, तो वीडियो को क्या करना है, आपने वीडियो तो देख ही रहे हो, एक बार दोबारा से आप सबसे पहले ब्लैंक बैलेंस शीट और पी एंड एल बना लेना, और उसके बाद आप बैलेंस वीडियो को चलाना, ब्लैंक बनाने के बाद फिर वीडियो को चलाना और उसके अकॉर्डिंग समझते जाना, तो और ज्यादा अंडरस्टैंडिंग होगा। देखो एक डेढ़ घंटा एक्स्ट्रा लग रहा है आपके लाइफ के, लेकिन उसके अंदर आपको चैप्टर अच्छे से समझ में आएगा डेफिनेटली।
पिक्चर से यहाँ से खींच के आएगा, हाथ लंबे नहीं है। ये बोलो।